सभी घर वालों को बताना चाहते हैं कि मनीषा की कैप्टेंसी की अवधि अब समाप्त होती है।
Okay Bigg Boss, thank you.
साथ ही elvish को बीबी वर्स में मिली सजा की अवधि भी अब समाप्त होती है।
Captaincy is over now.
No more assistant.
अब वक्त आ गया है इस घर के नए captain के चुनाव का।
New captain.
एक बड़ी ही फेमस कहावत है, कहते हैं किस्मत बदलते ज्यादा देर नहीं लगती। और देखिए आज इस घर में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। elvish की किस्मत रातों रात इतनी बदल गई है कि अब तक सजा के चलते घर के असिस्टेंट बने जिस elvish को घर का कोई भी सदस्य कुछ भी काम करने का आदेश दे सकता था, आज इस घर पे और यहां मौजूद घर वालों पे उसी elvish की तानाशाही यानी कि डिक्टेटरशिप चलेगी।
He'll be the dictator.
elvish, Bigg boss ने आपको कई बार कहते सुना है कि captain कैसे बनते हैं, मुझे भी captain बनना है।
जी।
तो चलिए आज Bigg boss आपको मौका दे रहे हैं खुद को कैप्टेंसी के लायक साबित कर घर का captain बनने की। तो elvish के राज में आप सभी का स्वागत है।
स्वागत है भाई, स्वागत है।
आज elvish ने Bigg boss के सिस्टम को हैक कर इस घर की है, साथ ही सभी घर वालों के लिए गले में पहनने वाले बैंड्स भी रखे हैं। अविनाश, स्टोर रूम से सामान और चिट्ठी ले आए और चिट्ठी सभी घर वालों के सामने जोर से पढ़ के सुना दे।
जी। देखा टाइम, टाइम बदला ना।
अरे वो गैस चालू है वहाँ।
बदल दे देखी मैं पता है पता है।
मोती वोती सबका बदला आ गया। छोटे मोती बड़े मोती।
दोस्तों ने बर्तन धुलवाए, दोस्तों को भी बोलना।
हम्म, सबको बोलेंगे।
हमने तो मोती पिरोए बस।
कोई नहीं, अब तो मेरा कंट्रोल है ना, कुछ भी करें।
देख elvish, मैंने कुछ नहीं ज्यादा कराया था तुझसे।
हमने तो असिस्टेंट की असिस्टेंटशिप
हाँ यार।
मैंने सिर्फ गार्लिक
हाँ elvish, हमने तो असिस्टेंट की असिस्टेंटशिप की थी।
हाँ।
मैंने सिर्फ गार्लिक छिलवाया तुझसे बस, और कुछ नहीं।
मैंने बस दो टाइम के
<laughs> दो टाइम सबसे ज्यादा काम तेरे दोस्त ने कराया तुझसे, तेरे भाई ने।
दो बार दो बार अनार छिलवाया, एक दो चीजें।
मैंने रेस्ट दिलवाया था।
सबसे ज्यादा काम तेरे भाई ने करवाया तुझसे।
हाँ यार,
ज्यादा नहीं करवाया मैंने तेरे से कोई काम।
पर मैं एहसान फरामोश हूँ।
दो तीन बार बर्तन ही तो धुलवाए थे, इतना तो भाईचारा में चलता है।
चिट्ठी कहाँ गई मेरी? कुछ तो आया है।
आज इस घर में elvish की डिक्टेटरशिप चलेगी। elvish इस घर पे तानाशाही चलाएंगे और अपनी मन मर्जी से घर वालों को कुछ भी ऑर्डर्स देकर उनको पूरा करने को कहते रहेंगे। elvish एक क्रूर, डेविलिश और स्ट्रिक्ट डिक्टेटर है। ये सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं और घर वालों से अच्छी तरह और पूरा काम करवाते हैं। गार्डन एरिया में elvish का थ्रोन भी रखा है।
वाह।
आज घर में तीन टाइप्स के अलार्म बजे। trumpet,
He has a throne as a dictator.
हर बार trumpet की आवाज आने पर ट्रम्पेट, हर बार ट्रम्पेट की आवाज आने पर सभी घर वाले गार्डन एरिया में elvish के थ्रोन के सामने एकत्रित हो जाएंगे।
Evil, devilish
तब elvish घर वालों की क्लास लेते हुए उन्हें घर के कामों को लेकर उनकी गलतियां बताएंगे और सुधार जाने की वार्निंग देंगे, सुधर जाने की वार्निंग देंगे। विसल, हर बार विसल की आवाज आने पर आप सभी elvish के थ्रोन के सामने एकत्रित हो जाएंगे और captain elvish की जय हो का नारा लगाते हुए मार्च पास करते हुए गार्डन के दो राउंड्स लगाएंगे।
अरे वाह यार।
क्या करते हुए?
captain elvish की जय हो का नारा लगाते हुए मार्च पास करते हुए गार्डन के दो राउंड्स लगाएंगे।
captain elvish
बजर, बजर की आवाज आने पर आप सभी elvish के थ्रोन के सामने एकत्रित हो जाएंगे और elvish उस एक सदस्य के नाम की घोषणा करेंगे जिसे वो वीडियो ऑफ शेम के लिए चुनना चाहेंगे। एक सेकंड वापस। और elvish उस एक सदस्य का नाम की घोषणा करेंगे जिसे वो वीडियो ऑफ शेम के लिए चुनना चाहेंगे। वो सदस्य फिर Bigg boss साइन के सामने मौजूद कुर्सी पर हेडफोन पहनकर बैठ जाएगा। इसके बाद वो सदस्य सामने लिखे elvish की महानता भरे शब्द जोर से पढ़ेगा और फिर उसके बाद वो अपनी खुद की बुराइयां करेगा। जुबान उसकी होगी लेकिन शब्द elvish के होंगे, क्योंकि उसके हेडफोन्स में आवाज होगी elvish की। elvish अपनी कुर्सी पर बैठे उस सदस्य को बताते रहेंगे कि उसे क्या बोलना है। हेडफोन्स पहना हुआ वो सदस्य उन्हीं शब्दों को दोहराएगा। आपके खुद की बुराई आपके खुद की बुराई करते ये वीडियो सीधे सोशल मीडिया पर अपलोड हो जाएंगे और हमेशा के लिए वहां दर्ज हो जाएंगे। आज elvish की हर फरमाइश, हर ऑर्डर को पूरा करना घर वालों का काम है, क्योंकि elvish इस घर और यहां मौजूद घर वालों का कंट्रोल अपने हाथों में ले चुके हैं। elvish के पास भी पूरा मौका है खुद को अच्छा तानाशाह साबित कर इस घर की कैप्टनसी को अपने नाम कर लेने का। तो elvish के राज में आप सभी का स्वागत है। आप सभी अपने गले में बैंड्स पहन लें। ये कार्य अब शुरू होता है। Good luck Bigg boss.
अच्छा एक ही सवाल है, वो जो वीडियो ऑफ शेम है वो चुनेंगे एक शख्स को।
हाँ,
हम्म।
क्या करना है? ये बोलेगा।
तो पहला बजेगा ट्रम्पेट, जाके वहां खड़ा होना है।
हाँ हाँ।
वो किसी का गलतियां बताएंगे, उसे सुधर जाने की वार्निंग देनी है। दूसरा है, दूसरा है विसल।
हाँ, we'll tell you, we'll tell you.
विसल में वो नारा लगाते हुए मार्च पास्ट होगी, ठीक है?
हाँ, सबकी।
हाँ, captain elvish की जय हो का नारा, captain elvish की जय हो, captain elvish की जय हो।
Very good.
तीसरा है बजर।
Yes.
Buzzer की आवाज आने पर
When is the last time you marched?
तीसरा
I will lead the march past, okay? Like I did it in my school.
तीसरा क्या है अविनाश?
एक बार खा लूं मैं खाना, फिर करता हूँ। एक एक की क्रूर आदमी आ गया है।
Okay, now basically what happened?